तो मैं आपको इस वीडियो में एक छोटा सा उपाय बताने जा रहा हूँ, जो कि आपके घर में सुख शांति समृद्धि लाने वाला है और धन की प्राप्ति कराने वाला है। आप प्रतिदिन घर में सुबह और शाम अगर इस विधि विधान से दीप प्रज्वलित करते हैं तो आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहने वाली है। लेकिन आप जब तक कुछ करेंगे नहीं तब तक कुछ प्राप्त होने वाला है। और मैं आपसे बताने वाला हूँ, जो व्यक्ति भलाई की भावना से जीता है, दूसरों के हित की भावना से जीता है, उसको उसका लाभ, पूजा का लाभ दस गुना प्राप्त होता है। हम अपने सनातन धर्म में कोई भी पूजा पाठ करने के बाद बोलते हैं, सर्वे भवन्तु सुखना, सर्वे संत नरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, माँ कश्चित् दुख भाव भवेत्। मतलब कि सभी सुखी हों, सभी निरोगी हों, इस तरह की जो भावना से जीता है उसको उस पूजा का लाभ दस गुना मिलता है। तो अगर मैं जो आपको उपाय बताने जा रहा हूँ, इस उपाय को, छोटे से उपाय को अगर आगे वीडियो को शेयर करते हैं तो आपको इसका लाभ दस गुना मिलने वाला है। तो हमारे चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। हमें ज़रूर बताएं कि आपको हमारा ये छोटा सा उपाय कैसा लगा। तो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। लगभग यह वीडियो साढ़े ग्यारह मिनट की रहने वाली है। दीप प्रज्वलन किस विधि विधान से करें, आप देख रहे होंगे कि दीप प्रज्वलन हो रहा है, तो इस दीपक को किस तरह से हम प्रज्वलित करें, क्या विधि विधान है इसका। दर्शकों, अपने घर में सुख शांति समृद्धि के लिए आप प्रतिदिन घर में घी का दीपक जलाएं। घी का दीपक जलाने के लिए आप तांबे की या पीतल की प्लेट लें, तो तांबे की प्लेट अति उत्तम मानी जाती है। उसमें अखंडित मतलब कि साबुत चावल प्लेट के अंदर रखें। फिर उसके बाद पीतल का या तांबे का दीपक होना चाहिए। ये हमने रखा पीतल का दीपक। हमने पीतल के दीपक में रखी खड़ी जोत, इसको खड़ी जोत बोलते हैं। और यह जोत दस रुपए की कम से कम पचास पीस मिल जाते हैं। तो आप दस रुपए की खरीद कर रुई की ये खड़ी जोत खरीद कर लाएं और फिर इसमें आप घी डालें। दर्शकों, हमने डाल लिया दीपक के अंदर घी।
दर्शकों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पीतल अथवा तांबे की प्लेट अथवा दीपक शुभ माने गए हैं। स्टील को बिल्कुल भी शुभ नहीं माना गया है। आप देख सकते हैं कि मैं अगर पूजा करता हूं तो सभी बर्तन तांबे के मिलेंगे या पीतल के मिलेंगे। आप देख सकते हैं ये मेरी आचमनी है, ये भगवान के लिए आचमन कराता हूँ इस बड़ी आचमनी से, छोटी आचमनी से मैं स्वयं करता हूँ। ये ये कटोरी है तांबे की, पीतल की, तो इसमें भगवान का भोग लगाता हूँ। ये भगवान के लिए मैं पानी भर कर रखता हूँ। इसका जो ढकना है वो भी आप देख सकते हैं, ये भी तांबे का है। तो आप ये सभी बर्तन लगभग पीतल के या तांबे के रखें, स्टील के बर्तन बिल्कुल भी नहीं रखें, वह शुभ नहीं माने जाते हैं। आप दीपक जलाते हैं घर में तो पूरी विधि विधान से और श्रद्धा भाव से जलाएं। जैसे कि आपने देखा, हमने एक तांबे की प्लेट ली या पीतल की प्लेट भी ले सकते हैं, स्टील की प्लेट बिल्कुल भी नहीं प्रयोग करें। आप दीपक लें, उसमें खड़ी जोत रखें, घी डालें। घी कम से कम इतना तो डालें कि वह 10 से 15 मिनट जल जाए। और फिर हम दीप प्रज्वलित करते समय इस मंत्र का अवश्य उच्चारण करें। मैं मंत्र को बहुत ही धीमी गति से बोलूँगा, तो आप उस मंत्र को याद भी कर सकते हैं। शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदाम शत्रु बुद्धि विनाशाय दीपम ज्योति नमस्तुते। दर्शकों, आप इस मंत्र के द्वारा दीप प्रज्वलित करें। मैं पुनः इस मंत्र को दोहराता हूँ। शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदाम शत्रु बुद्धि विनाशाय दीपम ज्योति नमस्तुते। अगर आप इस विधि विधान से घर में प्रतिदिन सुबह और शाम को दीप जलाते हैं, दीपक जलाते हैं, तो आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा चली जाएगी और सकारात्मक वातावरण बनेगा, मतलब कि पॉजिटिव वातावरण बनेगा और घर में सुख शांति एवं समृद्धि आएगी। दर्शकों, हम ब्राह्मणों से, पंडितों से, ज्योतिषियों से उपाय तो पूछते हैं, लेकिन हम करते कुछ नहीं। जब तक आप प्रैक्टिकली घर पर स्वयं खुद नहीं करेंगे तब तक आपको कोई लाभ प्राप्त नहीं होने वाला है। आप कम से कम स्नान आदि से निर्वृत्त होकर शुद्ध वस्त्र पहनकर आप घर में सुबह शाम दीपक अवश्य जलाएं। जो दीपक है, ये अग्नि का रूप है। ये हम कोई भी पूजा पाठ करते हैं, चाहे हम छोटी सी छोटी पूजा माने कि हम हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं अथवा सुंदरकांड का पाठ पाठ करते हैं, दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं, संध्या वंदन करते हैं, हम गोपाल सहस्त्र पाठ नाम करते हैं, कोई भी पूजा पाठ हम अपने घर में करते हैं स्वयं भी, तो ये दीपक है, अग्नि का स्वरूप है। मतलब ये साक्षात हमारी गवाही देने वाला है भगवान को कि इसने पूजा पाठ की, ये हमारी गवाही देता है, ये अग्नि रूप में है। आपने देखा भी होगा कि जब सात फेरे पड़ते हैं शादी में तो उसमें अग्नि प्रज्वलित की जाती है। वो अग्नि क्या है? अग्नि साक्षात है हमारे फेरों की, और हम अग्नि को साक्षी मान करके वचन भी देते हैं। लेकिन कई जोड़े कहें भाई लोग, मतलब मनुष्य और औरत, दोनों उन वचनों को नहीं मानते हैं तो घर में ज़रूर व्यवधान आता है। जब हम अग्नि क्या है, देवता है, और हम देवता को झूठा बना देते हैं, हम उस समय बड़े चाव चाव में शपथ तो ले लेते हैं, बिना सोचे समझे सभी बातों की हाँ हाँ कर देते हैं और अग्नि की तरफ हाथ भी कर देते हैं, लेकिन फिर हम उन वचनों को मानते नहीं, तो फिर होता क्या है, बाद में तलाक ही होता है, क्योंकि आपने उन वचनों को झूठा कर दिया है। वचनों में सारी शपथें होती हैं कि मैं अगर पत्नी की तरफ से, कन्या की तरफ से वचन कहूँ तो होते हैं कि मैं बिना बताए अपने माई के घर नहीं जाऊंगी, मैं कहीं भी घूमने, तालाब, नदी कहीं भी नहीं जाऊंगी। तो लेकिन होता क्या है, भाई का फ़ोन आया, माताजी का फ़ोन आया और कन्या जो है का अपनी ससुराल से बिना बताए ही चल देती है। ऐसे ही जो भाई हैं, पुरुष भाई हैं, वो भी करते क्या हैं कि बिना मर्जी के, पत्नी की बिना राजी के, बिना बताए गाड़ी खरीद लाए, ज़मीन ले ली। अरे आपकी अर्धांगिनी है, आप उनसे पूछें कि मैं ये काम कर रहा हूँ, वो मना नहीं करेगी, हाँ ही करेगी, लेकिन आप उनका थोड़ा सा मान सम्मान करें। तो मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि जो मैंने विधि बताई है दीप प्रज्वलन करने की, दीप प्रज्वलित करने की, दीपक जलाने की, इस विधि विधान से आप दीपक जलाते हैं तो आपके घर में सुख शांति एवं समृद्धि रहने वाली है। एक यह छोटा सा उपाय है। दोस्तों, दर्शकों, बहनों, भाइयों, जब तक आप स्वयं कुछ नहीं करोगे तो कुछ फल प्राप्त होने वाला नहीं है। ये जादू टोने कुछ भी काम आने वाले नहीं हैं। अगर जादू टोना से ही सब कुछ कब्जे में हो जाए, बस में हो जाए, तो फिर मोदी जी के पास क्या इतने पैसे नहीं होंगे कि राहुल की जबान बंद कर दें, या राहुल के पास इतने पैसे नहीं होंगे कि मोदी जी को रोक सके? जादू टोनों से कुछ नहीं होने वाला है। ये प्रैक्टिकली जब तक आप यह उपाय नहीं करेंगे तब तक कुछ नहीं हासिल होने वाला है। तो मैं निवेदन करता हूँ, आप अपने घर में सुख शांति समृद्धि धन प्राप्ति चाहते हैं तो इस विधि को प्रतिदिन अपनाएं। ये नहीं कि एक दिन कर दिया और पंडित जी हमें तो कोई आराम नहीं मिला, ये एक दिन का उपाय नहीं है। आप प्रतिदिन करें। आपको पेट में भूख लगती है तो प्रतिदिन लगती है, ना कि एक दिन लगती है। तो ये देवताओं का एक प्रकार से सुगंधि द्वारा भोजन है। देखो, हमने ये दीपक कहाँ जलाया है? अपने घर के मंदिर में जलाया है। ये देखिए हमारे लड्डू गोपाल जी बैठे श्रृंगार करके हैं, हमने भगवान के सामने दीपक जलाया है। ये हमारी गायत्री माता जी हैं, हैं ये हमारी काली माता जी हैं। तो हमने ये अपने भगवान में, भगवान के मंदिर के सामने दीपक जलाए। तो आप भी अपने घर में एक देव स्थान अवश्य चुनें। और मैं आपको बताना चाहता हूँ पंडित जी के नाते कि देव स्थान किस स्थान पर होना चाहिए। उत्तर और पूरब के कोने में अगर जगह मिल जाती है घर में तो अति उत्तम माना गया है। अगर पूरब की तरफ स्थान मिले तो बहुत अच्छा है। जो पूजा करने वाला व्यक्ति है, आप जो पूजा कर रहे हैं उसका मुँह पूरब की तरफ होना चाहिए। तो आप भगवान को जो है का उत्तर दिशा में रख सकते हैं, पूरब दिशा में रख सकते हैं, अथवा पूरब उत्तर में अगर कोने में मिल जाए जगह तो बहुत ही उत्तम है। तो आप इस विधि विधान से अपने घर में दीप प्रज्वलन करते हैं, प्रा-, प्रातः काल में हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं, सुंदरकांड का पाठ करते हैं, समय है तो बहुत ही अच्छा है। आपके घर में हमेशा लक्ष्मी का वास होगा, लेकिन कुछ न कुछ करने से ही प्राप्ति होगी, बिना करे कुछ नहीं प्राप्त होने वाला है। जैसे कहा गया है, उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथ ही, नहीं सुप्तस्य सिंहस्य प्रवसंति मुखे मृगा। मतलब कि इच्छा करने से कोई काम सिद्ध नहीं होता है। इसी प्रकार जब तक आप स्वयं कुछ नहीं करेंगे तब तक कुछ प्राप्त होने वाला नहीं है। तो मैं विदा लेता हूँ। राधे राधे, जय श्री राधे। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर इस वीडियो को अपने मित्रों को, अपने परिवारीजनों को शेयर करना ना भूलें। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भावेत। इस भावना से जो व्यक्ति जीता है उसको दस गुना लाभ प्राप्त होता है। तो अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं तथा अपने स्वजनों को, परिवारीजनों को, मित्रों को वीडियो को शेयर करते हैं तो इसका लाभ आपको दस गुना प्राप्त होने वाला है। राधे राधे, जय श्री राधे।